इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है for Indian youth, for Indian business, for Indian economy, Indian politics, for the favourable environment for which they are working.
Bharat का मार्केट कैप पहली बार 400 लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है। आंकड़ों पर नजर डालें तो पिछले नौ महीनों में इसमें 100 लाख करोड़ रुपए का इजाफा हुआ है।
हमें तो गैस नहीं मिल रही भाई, हम तो गैस नहीं ले सकते, ठीक है, हमारे तो छोटे मोटे कारोबार नहीं चल रहे यहाँ पे। चीनी आए थे, चीनियों को मार मार के भगा दिया हमने।
हालात जूं के तूं रहे तो खदशा यह है कि रेलवे अगले पाँच साल में बंद होने के करीब पहुंच जाएगी।
Market cap that has touched the 400 lakh crore mark for the first time.
Pakistan अगर कल को कोलैप्स कर जाता है,
पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जो इंटेलिजेंस है उनका आपस में तआवुन होना चाहिए, दोनों की मिलिट्रीज का आपस में तआवुन
ये चल रही हैं कि भारत जो है वो ऑकस ज्वाइन करने वाला है।
मुंबई का इल्ज़ाम हम पर लगा, पार्लियामेंट का इल्ज़ाम हम पर लगा।
आपने कहा मुल्क की माशियत आईएमएफ के मरहून मिन्नत है, मैं माफी चाहता हूँ, वो पाकिस्तान के बने हुए वेंटिलेटर पे है।
और अगर इन्होंने मईशत अब ठीक ना की और अवाम के लिए कुछ खुशहाली ना लाए अगले जितनी देर इनकी गवर्नमेंट है, तो फिर जाहिर है कि इनके इनके हालात और भी ख़राब हो जाएंगे।
ये ज़हन में रखें कि अगर इंडिया ऑकस ज्वाइन करता है, जो कि जिसको Australia, United Kingdom and America जो हैं, इन्होंने एक समझें कि एक अनअनाउंस किस्म की एक ट्राइलैटरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप है। दोस्तों, इस वक्त एक बड़ी न्यूज़ है हमारे ख़ित्ते से और वो ये है, और इसका ताल्लुक जो है वो इंटरनेशनल जिसे वो कहते हैं ना बिजनेस एनवायरनमेंट से भी है, और वो ये है कि एप्पल जो है उन्होंने कहा है कि वो पाँच लाख नौकरियां जो है वो भारत में क्रिएट करने जा रहे हैं कुछ अगले तीन साल के अंदर। और जो मैं कह रहा हूँ कि एक जो एक global manufacturing environment and business environment के ऊपर जो असर चीज़ डालने वाली है वो ये है कि आईफोन ने कहा है कि वो अपनी almost half of the supply chain जो है वो चीन से इंडिया की तरफ लेके जा रहे हैं। और ये इस वक्त आपको पता है उन्नीस से इलेक्शन शुरू हैं भारत के अंदर, ये प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए बहुत बड़ी एक एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, जबकि वो इलेक्शंस के लिए जा रहे हैं, इन उनको माहौल चाहिए, उनकी ऑपोजिशन जो है उनको बड़ा टफ टाइम दे रही है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, उन कर्जे बड़े ले लिए हैं उन्होंने, उनके पास आई थिंक वो पैंतालीस हज़ार लाख कितने लाख करोड़ के कर्जे थे और अब दो लाख जो है वो करोड़ के हो गए हैं। इस तरह किस्म के जो कर्ज़ों की बातें भी हो रही हैं। बहरहाल मैं अभी इंडियन पॉलिटिक्स के अंदर की बात तो नहीं कर रहा, लेकिन I am just talking about this कि how this is going to shift the entire discussion from from one country to another. और आपको पता है हम बहुत तेज़ से एक बात कर रहे हैं, जियो हम बात कर रहे हैं uh, कि जी uh, अमेरिकन जो हैं उन्होंने फीलर्स छोड़े हुए हैं और वो कहते हैं वो ताइवान से भी बिजनेस निकल रहा है और चाइना से भी निकल रहा है। सो उन्होंने जिसको कहा है कि ये डी रिस्किंग है या डी कपलिंग है, या इसको आप कह लेते हैं चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी, ठीक है। ये सारी एक ही चीज़ें हैं, लेकिन इसका मतलब ये है कि चाइना से कारोबार को निकालना है और कहीं और लेके जाना है, और ये चीज़ें। अब आपको पता है एप्पल बहुत बड़ा टेक जायंट है जो कि वैल्यू एडिशन पे भी काम कर रहा है और जिसे वो कहते हैं ना कि अगर अपनी half of the supply chain वो इंडिया लेके आना चाह रहे हैं, ठीक है जी। अ, अभी सुनने में ये आ रहा है कि जो इस वक्त जो करंटली जो डोमेस्टिक वो जो इस वक्त प्रोडक्शन चल रही है वो तकरीबन 11 से 12 परसेंट चल रही है, जो कि उसको 18 परसेंट के करीब लेके जाना चाहते हैं, जबकि इंडिया चाइना के अंदर कोई 28 परसेंट के करीब है। अ, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है for Indian youth, for Indian business, for Indian economy, Indian politics, for the favourable environment for which they are working, and एक एक ओवरऑल जो जिसे कहते हैं ना कि एक एनवायरनमेंट कंप्लीटली चेंज जो है वो हो जाएगा। और इस हवाले से आप देखें, जैसे कहा कि तेरह चौदह परसेंट जो है वो इंडिया मैन्युफैक्चर कर रहा है, सॉरी इंडिया के अंदर एप्पल चौदह परसेंट मैन्युफैक्चर कर रहा है, जबकि चाइना के अंदर इकतालीस परसेंट कर रहा है। सो ये आप देखें कि ये कितनी बड़ी तादाद में ये चौदह से वो बीस परसेंट जाना चाहते हैं within the next five years की बात हो रही है। सो, अगर ये बीस परसेंट पे चले जाते हैं तो that's a big news in in fact. और और आपको पता है जितनी भी एप्पल्स की जॉब है, एप्पल की जॉब्स हैं, ये ब्लू कॉलर जॉब है। और अगर आप ये देखें कि इस तरह वो अगर कोई डेढ़ लाख के करीब डायरेक्ट जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं, तीन लाख के करीब इनडायरेक्ट जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं, और सुनने में ये आ रहा है कि जो फॉक्सकॉन है, टाटा है, जो सेलकॉम्प है, ये रेजिडेंशियल फैसिलिटीज़ भी देंगे फैक्ट्री एम्प्लॉयज़ को। और तकरीबन तकरीबन अठहत्तर हज़ार यूनिट्स प्लान है तमिलनाडु के अंदर। सो इसको अगर आप सिर्फ देखते जाएं कि जिसे वो कहते हैं ना कि ये एक ब्लू कॉलर जॉब जो है उसके लिए एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम तैयार हो रहा है। और ये सारी बात है, वो जिसे कहते हैं ना it won't stop here. The Foxconn, Tata, Salcomp, Apple, ये यहाँ पे नहीं खड़ा होगा। और बहुत सारी जो जिसे वो कहते हैं ना, क्योंकि टाटा इलेक्ट्रॉनिक भी सप्लायर है, सेलकॉम टेक्नोलॉजीज भी सप्लायर है, फॉक्सलिंक, सनवुड, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो कि सप्लायर हैं टू इसको क्या नाम है एप्पल को, और बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं।
अब ये सुनने में आ रहा है कि 2030 तक एप्पल जो है वो को 50 मिलियन डिवाइसेस जो है, एक मिलियन 10 लाख है, ठीक है जी, तो 10 मिलियन आपका एक करोड़ है, तो 50 मिलियन 5 करोड़ डिवाइसेस इंडिया से तैयार करेंगे। सो 5 करोड़ बहुत बड़ा नंबर होता है। आ, आ, मैं समझता हूँ कि इसको अगर आप ये देखें कि आ, ये जो एप्पल की जो प्रोडक्शन है, ठीक है, आ, पिछले साल मेरे ख्याल कोई एक लाख करोड़ जो है उसको उन्होंने क्रॉस किया। आ, तो इसमें ये भी आता है कि एक तरफ वो जिसे कहते हैं ना कि एक तरफ दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज़ को वो को एक मौका मिल रहा है कि वो इधर आ रहे हैं, फिर जो दूसरे इस तरह की कंपनीज़ हैं, सप्लायर हैं, उनको मज़ीद मौका मिल रहा है कि भाई चलो वहाँ चलते हैं, वहाँ काम है, कारोबार है, वहाँ इस तरह की चीज़ें हैं। सो ये चीज़ें तो अब आपके सामने हैं। सो जैसे मैंने कहा कि डेढ़ लाख जॉब्स पहले क्रिएट हैं, तो तीन लाख के करीब वो मज़ीद करने जा रहे हैं। खबरें ये चल रही हैं कि भारत जो है वो ऑकस ज्वाइन करने वाला है। ऑकस बेसिकली क्या है और इस पे बात करते हैं, लेकिन ये ज़हन में रखें कि अगर इंडिया ऑकस ज्वाइन करता है, जो कि जिसको Australia, United Kingdom and America जो हैं, इन्होंने एक समझें कि एक अनअनाउंस किस्म की एक ट्राइलैटरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप है, और इसका जो मकसद है वो कहते हैं जी कि हम तमाम हुकूमतें जो हैं वो एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहते हैं सिक्योरिटी एंड डिफेंस इंटरेस्ट में, और एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बिल्ड करना चाहते हैं, एक डीपर इंफॉर्मेशन शेयरिंग करना चाहते हैं टेक्नोलॉजिकल स्पेक्ट्रम में, डिफेंस रिलेटेड साइंस में, सप्लाई चेन के अंदर। आ, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो सप्लाई चेन है, इंडस्ट्रियल बेस मजबूत करनी है, ये सारी चीज़ें they are part of that, but in fact ये है एक मिलिट्री ब्लॉक बनाना है अगेंस्ट चाइना। इंडिया इसको अवॉइड कर रहा है। ये जो है वो अगर आपको याद हो, क्वाड भी एक ऐसा मल्टीलैटरल फोरम है, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, जिसमें इंडिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान है।